Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPPCS के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 206 है और आज डेट हो गई है 19 अगस्त 2020। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख जो है वो कहाँ किया गया है? संविधान की उद्देशिका में यानी प्रस्तावना में, राज्य की नीति निर्देशक तत्वों में, मूल कर्तव्यों में या फिर नौवीं अनुसूची में। देखिए इसका उल्लेख किया गया है आर्टिकल 51 अनुच्छेद इक्यावन में और 36 से इक्यावन तक है क्या? Directive principle of the state policy, मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व या सिद्धांत। तो ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख है। यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा तक में पूछ रखा है 2014 या 15 में। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों या कर्मचारियों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसका उत्तर है अनुच्छेद 43 का ए। तो देखिए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत अनुच्छेद 43 ए राज्य से यह अपेक्षा करता है कि राज्य उपर्युक्त विधान द्वारा या किसी अन्य प्रकार से किसी उद्योग में लगे हुए उपक्रमों एवं अब स्थापनों अथवा अन्य संगठनों के प्रबंधन में कर्मकारों का भाग लेना सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है, फंडामेंटल राइट्स नहीं है? समान कार्य के लिए समान वेतन, कानून के समक्ष बराबरी अनुच्छेद चौदह में एक फंडामेंटल राइट्स है। धर्म पालन की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पंद्रह में फंडामेंटल राइट्स है, मतलब मौलिक अधिकार है। उत्पीड़न के खिलाफ अधिकार अनुच्छेद सत्रह मौलिक अधिकार है। समान कार्य के लिए समान वेतन राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत है, मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट्स नहीं है। तो समान कार्य के लिए समान वेतन का उल्लेख मौलिक अधिकारों में ना होकर राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद उनतालीस में किया गया है, जबकि प्रश्न के शेष विकल्पों का उल्लेख जो है मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकार कहाँ से कहाँ तक फैले हैं ये पता होना चाहिए आपको। बारह से पैंतीस और फिर छत्तीस से इक्यावन तक शुरू हो जाते हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मूल अधिकार व मूल कर्तव्य। देखिए, देश का शासन चलाना है तो directive principle of the state policy की जरूरत पड़ेगी, राज्य की नीति के निर्देशक तत्व या सिद्धांत। तो संविधान के अनुच्छेद सैंतीस द्वारा राज्य के नीति निर्देशक तत्व देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा, ऐसा अनुच्छेद सैंतीस में लिखा है। किसमें लिखा है? अनुच्छेद सैंतीस में लिखा है और छत्तीस से इक्यावन तक जो है ये हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? कौन सा अनुच्छेद है जो राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतें बनाने का निर्देश देता है? अनुच्छेद चालीस, ऑप्शन नंबर बी। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद चालीस सरकार को ग्राम पंचायतों, राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देश करता है। इनके अनुसार राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा और उनको ऐसी शक्तियाँ और प्राधिकार प्रदान करेगा जो उन्हें स्वायत्त शासन की गायों के रूप में कार्य करने योग्य बनाने के लिए आवश्यक हों। यहाँ गाय प्रिंटिंग मिस्टेक है, निकाय आएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में किसकी संतुष्टि पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किए गए? देखिए, छत्तीस से इक्यावन में तो नीति निर्देशक तत्व है, फिर इक्यावन ए जोड़ा गया बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम करके, ए से के तक जो है मूल कर्तव्य हैं, और ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया। तो भारतीय संविधान के भाग चार ए के तहत अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़कर इसके अंतर्गत नागरिकों के मूल कर्तव्यों को बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा शामिल किया गया, जो कि स्वर्ण सिंह समिति पर आधारित है। अच्छा, जो कोई चीज़ जोड़ी जाती है तो वो अमेंड की जाती है। फिर देख, फोर में क्या था? फोर में राज्य के नीति निर्देशक तत्व थे, तो फोर का ए लगाया गया। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से कहाँ तक थे? छत्तीस से इक्यावन तक थे। तो कहाँ से कहाँ जोड़ेंगे? इक्यावन में जोड़ेंगे सबसे एंड में, तो इक्यावन ए लगाया गया इस तरह से। इसको हिंदी में का बोलते हैं, का। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध करता है, कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 160 के तहत। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो संविधान के अनुच्छेद 160 के तहत राष्ट्रपति आकस्मिक या असाधारण परिस्थितियों में राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? इंपॉर्टेंट है। इसका उत्तर है 143 आर्टिकल 143। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति को विधि या तथ्य के व्यापक महत्व के संदर्भ में उच्चतम न्यायालय से परामर्श की शक्ति प्रदान करता है। लेकिन ऐसा परामर्श यदि उच्चतम न्यायालय राष्ट्रपति को देता है तो राष्ट्रपति उस परामर्श को मानने के लिए बाध्यकारी नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? राष्ट्रपति के पास आपातकालीन शक्तियाँ हैं। राज्यों में राष्ट्रपति शासन को आगे बढ़ाने की शक्ति है राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को स्वीकार अथवा अस्वीकार कर सकता है। राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को स्वीकार करना चाहिए, ऐसा नहीं है स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है, वो पहला वाला गलत है यहाँ पर, मतलब बाध्यकारी नहीं है कहने वाली बात हो गई ना। तो संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट यानी उच्चतम न्यायालय से किसी विषय पर परामर्श करने की शक्ति प्राप्त है, परंतु उस परामर्श को स्वीकार करने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं है और ना ही बाध्य सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट चाहे तो दे, ना तो ना दे परामर्श। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। संविधान सॉरी संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? इंपॉर्टेंट है, हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं इस पर। संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? इनमें से स्वयं राष्ट्रपति, लोकसभा स्पीकर, राज्यसभा का सभापति, इन तीनों में से कोई नहीं करता, केंद्रीय मंत्रिमंडल करती है। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है, क्योंकि वास्तविक कार्यपालिका शक्ति केंद्रीय मंत्रिमंडल में निहित है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया गया था, किसने किया था? एडवर्ड स्टोन ने नहीं किया, एडविन ल्यूटियंस ने किया है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी है, ये नाम याद रखिएगा। तो ब्रिटिश वास्तुकार है एडविन ल्यूटियंस द्वारा राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया गया था। यह भवन भारत के राष्ट्रपति का सरकारी आवास है और वर्ष 1950 तक इसे वायसराय हाउस कहा जाता था। ये दिल्ली में स्थित है और आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों ने अब में से। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। भारत की संसद के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? संविधान में एक संसदीय प्रणाली की सरकार का प्रावधान है। संसद का सर्वप्रमुख कार्य मंत्रिमंडल का प्रावधान करना है। मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक सीमित है। मंत्रिमंडल को लोकप्रिय सदन में बहुमत का विश्वास प्राप्त रहना चाहिए।
पहला करेक्ट है, बी करेक्ट है, डी करेक्ट है, लेकिन ये गलत है क्योंकि मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन यानी लोकसभा तक सीमित नहीं है। उच्च सदन का सदस्य भी इसका सदस्य हो सकता है और वो भी हो सकता है जो नहीं है कोई, ना लोकसभा का ना राज्यसभा का, बस वो छः महीने के अंदर इन दोनों में से किसी की भी एक की सदस्यता ले ले। तो देखिए सी गलत है क्योंकि मंत्रिमंडल का सदस्य निम्न सदन यानी लोकसभा के साथ साथ उच्च सदन यानी राज्यसभा का भी हो सकता है। यहाँ तक कि संसद के दोनों सदनों के बाहर का कोई व्यक्ति भी मंत्रिमंडल का सदस्य हो सकता है, लेकिन किंतु परंतु छः महीने के भीतर संसद के किसी सदन का सदस्य उसको बनना पड़ेगा। किसी सदन का मतलब या तो लोकसभा का बन ले या राज्यसभा का बन ले। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की जिम्मेदारी किसकी है? कमेंट करके बताइएगा क्या पंद्रह में से पंद्रह किसी के सही हुए, क्योंकि ये प्रश्न ऐसे हैं कि सारा का सारा प्रश्न कहीं ना कहीं किसी ना किसी परीक्षा में जरूर पूछे गए होंगे। खुद PCS की परीक्षा में कई बार पूछे गए होंगे, चाहे लोअर हो या अपर हो। भारत का राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय, संसद, राष्ट्रीय विकास परिषद। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की जिम्मेदारी है इंडियन पार्लियामेंट की, ऑप्शन नंबर सी भारतीय संसद की। राष्ट्रपति लगाकर इसको गलत मत कर देना। तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यावन एक के तहत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट राष्ट्रपति के द्वारा संसद के दोनों सदनों के समक्ष प्रस्तुत करवाया जाता है। अतः नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी संसद के पास है। अच्छा देखिए, नियंत्रक एवं नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो है वो एक ही होता है पूरे भारत का, केंद्र को भी वही देखता है और राज्य सरकार को भी वही देखता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। लोक निधि का अभिभावक निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? लोक निधि का अभिभावक कौन है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। भारतीय संविधान के तहत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संघ एवं राज्यों की लोक निधियों से सभी खर्चों की लेखा परीक्षा करता है, अतः उसे लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा विषय धन विधेयक के उपबंध में सम्मिलित नहीं किया गया है? कर से संबंधित उपबंध, उधार ऋण लेने से संबंधित उपबंध, संचित निधि तथा आकस्मिक आकस्मिकता की अभिरक्ता अभिरक्षा से संबंधित उपबंध और डी है जुर्माने या अर्थदंड से संबंधित उपबंध। तो धन विधेयक में शामिल पहला है कर से संबंधित उपबंध, ऋण लेने संबंधी उपबंध, संचित निधि तथा आकस्मिक निधि की अभिरक्षा से संबंधित उपबंध, लेकिन जुर्माना या अर्थदंड से संबंधित उपबंध इसमें शामिल नहीं है।
तो संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा के तहत कर से संबंधित उपबंध कोमा उधार लेने से संबंधित उपबंध तथा संचित निधि एवं आकस्मिकता निधि की अभिरक्षा से संबंधित उपबंध तो शामिल है, परंतु जुर्माने या अर्थदंड से संबंधित उपबंध इसमें सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। अंतिम प्रश्न है ये, किस वर्ष में खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम प्रथम बार लागू हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन, चौवन, चौंसठ या छप्पन, कब हुआ बताइए। खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम पहली बार लागू उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन नंबर बी 1954। तो खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम सबसे पहले जो है उन्नीस सौ चौवन में लागू हुआ था। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट। ये ऐसे प्रश्न हैं कि इनमें गलती से गलत गलती करो तो एक ही गलत हो, कम से कम चौदह नंबर, चौदह क्वेश्चन इसमें करेक्ट होने चाहिए। धन्यवाद। और बार बार पूछे जाते हैं ऐसे प्रश्न ये।